Good morning all M O M fifth sem students. तो अभी तक हमारे दो लेक्चर कंप्लीट हुए हैं और हम लोग अभी सिर्फ इस टॉपिक को ही समझ रहे हैं कि भाई what is the meaning of internet, what is the meaning of window window. तो ये दो चीज़ हम लोग का पूरा क्लियर हो गया है। तो हमने पढ़ा था कि इंटरनेट क्या होता है, है ना भाई। ये होता है कलेक्शन ऑफ नेटवर्क या ग्रुप ऑफ नेटवर्क्स को हम लोग इंटरनेट कहते हैं। विंडोज़ के बारे में हमने जाना था भाई, ये माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा निर्मित एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। अब आज के लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं कि विंडो के यूटिलिटीज़ एंड एप्लीकेशन किसे कहा जाता है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बारे में थोड़ा बहुत हमको पता ही है कि सॉफ्टवेयर दो प्रकार के होते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी थोड़ा बहुत कुछ बताया था सॉफ्टवेयर और उसके टाइप्स के बारे में। तो आज और अच्छे से देखते हैं, समझते हैं। आज मैं ज़्यादा इंफेसिस करूंगा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर्स क्या होते हैं उन्हें समझाने की, क्योंकि आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से अवगत हैं कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जैसे कि एम एस वर्ड हो गया, पेज मेकर हो गया, कोरल हो गया, है ना। ऐसे सॉफ्टवेयर जिन्हें किसी स्पेसिफिक टास्क के लिए डिज़ाइन किए जाते हैं वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं। बट और हमने सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में भी देखा था कि सिस्टम सॉफ्टवेयर वे होते हैं जो किसी हार्डवेयर को उसके मूलभूत कार्यों को या उसके बेसिक ऑपरेशंस को करने के लिए जो आवश्यक ही होते हैं, उन्हें यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कहते हैं, सॉरी सिस्टम सॉफ्टवेयर कहते हैं। तो आज के लेक्चर में हम लोग थोड़ा अच्छे समझने वाले हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या होते हैं। तो विंडोज़ के ही हम हमें यूटिलिटी सॉफ्टवेयर पढ़ना है और विंडोज़ के ही हमें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पढ़ना पढ़ना है हमें, है ना, हमारे इस पूरे कोर्स के दौरान। तो समझते हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या होता है। देखिए यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है क्या। देखिए जैसे कोई राजा होता है, ठीक है, राजा का कार्य है आ, वो पूरे अपने प्रजा की देखरेख करे बड़े अच्छे से। बट वो राजा तो है, वो अकेले राजा पूरे अपने साम्राज्य की रक्षा और भरण पोषण जैसे भी है वो एक अकेले तो कर नहीं सकता है, है ना भाई। तो उसको, उस राजा को सहायता करने के लिए उसके छोटे-छोटे नुमाइंदे चाहिए, है ना। एक नुमाइंदा जो है वो राज्य के सीमा पे जा कर के पहरेदारी कर रहा है। एक नुमाइंदा जो है हो सकता है राज्य रा, राज्य के जो शस्त्र गृह है वहाँ पर जा कर के वो देख रेख कर रहा है। तो देखिए ये नुमाइंदे कर क्या रहे हैं, उस राजा को हेल्प कर रहे हैं। तो उसी भांति यूटिलिटी सॉफ्टवेयर वे होते हैं जो देखिए कंप्यूटर का, कंप्यूटर में सबसे अहम सॉफ्टवेयर कौन सा होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम। तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर्स ऐसे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो ऑपरेटिंग सिस्टम को असिस्ट करते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम, मैंने बताया था कि ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे कंप्यूटर सिस्टम का सबसे अहम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जो यूज़र और उस कंप्यूटर के हार्डवेयर के मध्य इंटरेक्शन कराता है, कम्युनिकेशन कराता है। तो उसी भांति ये Windows utility software, Windows utility softwares ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम में जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको असिस्ट करता है, उसे सहायता प्रदान करता है। तो उसी को मैंने इंग्लिश में लिखा है, the software which is installed और might be pre installed in the computer to assist the operating system. मतलब कि वे सॉफ्टवेयर जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम में हो सकता है ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ पहले से ही इंस्टॉल्ड हो या उन्हें हमें बाद में इंस्टॉल करना पड़े, है ना भाई, बाद में इंस्टॉल करना पड़े। जैसे कि एंटीवायरस आप परचेस करते हो, ये एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, उसे बाद में इंस्टॉल करना पड़ता है भाई, वो हमें विंडोज़ के साथ में प्री इंस्टॉल्ड आता नहीं है। लेकिन जैसे नोटपैड हो गया, है ना भाई, नोटपैड हो गया, ये सारे ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ में जैसे ही आप कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करोगे वो पहले से ही आ, हमारे कंप्यूटर मौजूद होता है। तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर बोलने का अर्थ ये है कि ये, ये ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो आपके कंप्यूटर में प्री इंस्टॉल्ड हो सकता है, पहले से इंस्टॉल्ड हो सकता है, या तो उसे हमें इंस्टॉल करना पड़ता है। लेकिन इसका कार्य क्या है? हमारे कंप्यूटर में मौजूद ऑपरेटिंग सिस्टम को असिस्ट करना, उसे सहायता प्रदान करना, ताकि ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग सिस्टम जो है अच्छे से वर्क कर सके, हमारे सिस्टम के परफॉर्मेंस को बढ़ा सके। तो उसी एम के साथ में ये यूटिलिटी सॉफ्टवेयर्स हमारे लिए यूज़फुल होते हैं। अब देखते हैं Windows application, the software which is installed और might be pre installed to directly benefits the computer use. Computer user है, सॉरी यहाँ प्रिंटिंग मिस्टेक है। तो जो हमारे कंप्यूटर के यूजर्स हैं उनको बेनिफिट देने के लिए, उनको फ़ायदा देने के लिए, उनको लाभ पहुंचाने के लिए जो सॉफ्टवेयर हम इंस्टॉल करते हैं उन्हें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बोलते हैं। जैसे कि टैली भैया, अकाउंट्स के जो यूज़र होंगे, है ना, अकाउंट्स के जो यूज़र होंगे उनको ये बेनिफिट देता है। जैसे एम एस वर्ड हो गया, हमें कैसा भी ऑफिस से रिलेटेड फाइल है, डॉक्यूमेंट्स तैयार करना है, एम एस वर्ड यूज़फुल है। अगर हमें फ़ोटो की एडिटिंग करनी है तो फ़ोटोशॉप यूज़फुल है। तो ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, इसे हमें अवगत ही हैं। अब हम लोग यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल्स देखते हैं। तो भाई examples of utility software, system restore, ये कहाँ पर होता है हमारे सिस्टम में और इसका यूज़ क्या है, है ना भाई। तो ये देखिए स्टार्ट में आप जाइए, स्टार्ट में ऑल प्रोग्राम्स में, फिर आप जाएंगे एसेसरीज में जाएंगे। एसेसरीज में ना ये सिस्टम टूल है, इधर है सिस्टम टूल ये, और ये सिस्टम टूल में ये सिस्टम रिस्टोर, ये सिस्टम रिस्टोर करता क्या है देखिए, मान के चलिए आज आपने अपने कंप्यूटर को क्या बोलते हैं इंटरनेट से कनेक्ट किया, और आप जैसे ही इंटरनेट से कनेक्ट किए हुआ क्या, एक आध वायरस अटैक कर दिया और आप, आपके ऑपरेटिंग सिस्टम की एक आध फाइल को वो डिलीट कर दिया। वायरस होते क्या हैं, वो भी एक प्रकार के छोटे-छोटे सॉफ्टवेयर होते हैं जो हमारे सिस्टम में या तो पेन ड्राइव हम जैसे लगाते हैं वहाँ से एंटर हो जाता है, या तो इंटरनेट से ऑटोमेटिकली बिना परमिशन के हमारे कंप्यूटर सिस्टम में एंटर कर लेता है और हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम के एक आध फाइल को या हमारे ही फाइल को वो डिलीट कर देता है। उसकी वजह से क्या होता है, हमारा सिस्टम अच्छे से वर्क नहीं करता है, हैंग होना स्टार्ट हो जाता है। तो सिस्टम रिस्टोर एक ऐसा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है हमारे विंडो में, हमारे विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम में, जो क्या करता है, मान के चलो आप इसको रन कर देते हो सिस्टम रिस्टोर को, है ना, आप ऐसे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद इसको आप चलाओगे तो ये क्या करता है, उस अभी मैं पूरा काम करके नहीं दिखा रहा हूँ, मैं प्रैक्टिकल में अच्छे से करके दिखाऊंगा। तो ये क्या करता है, वायरस के द्वारा या एक्सीडेंटली कोई भी फाइल जो डिलीट हो जाता है उसको ये फिर से वापस पुनः हमारे सिस्टम में ला देता है। तो ये सिस्टम रिस्टोर है, ठीक है। तो एक एक चीज को, ये WinZip application, disk defragmentation, disk cleanup, ये सारे यूटिलिटी सॉफ्टवेयर हैं जो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज में मौजूद होते हैं। तो इनको अच्छे से देखते हैं थोड़ा थोड़ा, अभी ओवरव्यू बता रहा हूँ आप लोगों को। तो सिस्टम रिस्टोर क्या होता है, ये एक विंडोज़ में मौजूद एक ऐसा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है जो restore the system in recent healthy state. मतलब मान लो आज के डेट में हमारे सिस्टम में वायरस अटैक होता है, वो किसी फाइल को डिलीट कर देता है, तो भाई हमारा सिस्टम हेल्दी है क्या बताओ, तो अभी तो बीमार हो गया है ना भाई। क्यों बीमार हो गया? क्योंकि उसकी एक आध फाइल को, ऑपरेटिंग सिस्टम की एक आध फाइल को वायरस ने डिलीट कर दिया, तो हमारा कंप्यूटर कहाँ अच्छे से वर्क करेगा। तो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम को या हमारे कंप्यूटर सिस्टम को पुनः हेल्दियर स्टेट में लाने के लिए इस सिस्टम रिस्टोर यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है।
अगला है डिस्क डिसफ्रेगमेंटेशन। तो देखिए ये डिस्क डिसफ्रेगमेंटेशन क्या होता है। तो देखिए ये हमारा कंप्यूटर का मान लेते हैं मेमोरी है, कंप्यूटर का मेमोरी है और इसमें किसी स्टूडेंट के सारे रिकॉर्ड्स जो हैं, ये देखिए ये मेमोरी है और ये मेमोरी का एक एक जो ब्लॉक दिख रहा है ना, इसको बोलते हैं मेमोरी सेल। आई बात समझ में, जहाँ डेटा को स्टोर करते हैं उसे कहा जाता है मेमोरी। और ये जो एक एक ब्लॉक दिख रहा है इसको बोलते हैं मेमोरी सेल। तो देखिए कोई स्टूडेंट का रिकॉर्ड है, अनीता, एज उसका 23, वो रायपुर की है और उसका परसेंटेज जो है 78.9। तो ये बिखरा हुआ है, पूरे मेमोरी में अलग अलग जगह बिखरा हुआ है। तो इसमें घाटा क्या होगा, डिसएडवांटेज क्या होगा? देखो सीपीयू रीड करेगा यहाँ पर, फिर उसको ओ इधर जाना पड़ेगा, फिर यहाँ से उधर जाना पड़ेगा, इधर जाना पड़ेगा। तो भाई सीपीयू को इन रिकॉर्ड्स को रीड करने के लिए उसको टाइम लगेगा कि नहीं? यहाँ से उसको जाना पड़ेगा, यहाँ से यहाँ, यहाँ। तो यहाँ पर ये चंक, ये फ्री स्पेस आ गया है और जो इंटर रिलेटेड डेटा है वो स्कैटर्ड है, वो अलग अलग जगह में बिखरा हुआ है। तो ये डिस्क फ्रेगमेंटेशन यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या करता है, मेमोरी में जो इंटर रिलेटेड डेटा है वो स्कैटर्ड होते हैं, वो बिखरे हुए होते हैं, उनको ये लाइन अप कर देता है, एक जगह पर ला करके इनके बीच में जो मेमोरी स्पेस है उनको वो कम कर देता है, दूरी को कम कर देता है। तो the process of removing memory chunks, मतलब इन मेमोरी के बीच में जो गैप है, जो चंक्स है, उसको वो रिमूव कर देता है ये disk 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 defragmentation software, utility software. और करता क्या है, related piece of data are put back together, मतलब जो इंटर रिलेटेड डेटा है उनको आपस में फिर से पास पास ला देता है and lined up in continuous fashion, और उन्हें एक लाइन में ला देता है। तो ये है disk defragmentation utility software. Next है विनजिप यूटिलिटी एप्लीकेशन। क्या आपको पता है जब आप मेल करते हैं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कितने एमबी के फाइल को आप मेल में सेंड कर सकते हैं? 24 एमबी, ठीक है, 24 एमबी से ज़्यादा साइज़ के फाइल को हम मेल नहीं कर सकते हैं। अरे यार, बट प्रॉब्लम क्या आ रहा है, अगर मान लो हमारे पास 40 एमबी की फाइल है और उसको मेल करना आवश्यक है तो क्या करेंगे? उसके फाइल को तो कंप्रेस करना पड़ेगा, उसे साइज़ को तो कंप्रेस करना पड़ेगा, उसके साइज़ को छोटा करना पड़ेगा। तो ये विनजिप यूटिलिटी एप्लीकेशन क्या होता है, ये फाइल के साइज को कंप्रेस कर देता है, छोटा कर देता है। तो it is an application और utility software which is use to compress the file size, उसके फाइल साइज को कंप्रेस कर देता है, छोटा कर देता है। और वही example, we can not mail any file more than 24 MB, मतलब 24 एमबी से ज़्यादा साइज के फाइल को हम मेल नहीं कर सकते हैं। So to send it via mail needs the file to be compressed, और उसे मेल करने के लिए उस फाइल को हमें क्या करना पड़ेगा भाई, कंप्रेस करना पड़ेगा, उसके साइज को कम करना होगा। तो ये है विनजिप यूटिलिटी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, जो कि किसी फाइल के साइज को कंप्रेस करता है, छोटा करता है। अगला देख, देख लेते हैं डिस्क क्लीनअप। तो देखिए होता क्या है, जैसे कि हमारे सिस्टम में ना लाखों हजारों साल पुराना जो फाइल है जिसका कोई यूज नहीं है, वो टेम्पररी फाइल्स हो सकते हैं। तो जो अनयूज्ड फाइल है उसको हम कंप्यूटर में क्यों रखें, उसको तो हमें डिलीट कर देना चाहिए, रिमूव कर देना चाहिए, हाँ कि ना। कई जैसे कि आप इंटरनेट यूज़ करते हो, ठीक है, इंटरनेट आप यूज़ करते हो, ब्राउजर ओपन करते हो, कुछ सर्चिंग करते हो, तो फालतू फालतू जो डेटा है ना, टेम्पररी फाइल्स जिन्हें बोला जाता है। जैसे कि आप 50 साल पहले ये वाले वेबसाइट में गए थे इतने बज के इतने मिनट में, और क्या बोलते हैं आपने ये ये वेबसाइट को विजिट किया। यार ऑपरेटिंग सिस्टम ऐसे इंटरनली ये सारे रिकॉर्ड्स को मेंटेन करते रहता है, बट 50 साल बाद आपको कोई ज़रूरत है क्या, मुझे कोई ज़रूरत है क्या अगर मैं स्टूडेंट हूँ तो? नहीं ना। तो ऐसे जो अनयूज्ड फाइल है ना, उसको ये डिस्क क्लीनअप यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या करता है, जो अनयूज्ड फाइल्स होते हैं हमारे सिस्टम में उन्हें डिलीट कर देता है। तो this is your disk cleanup, disk cleanup utility software. तो disk cleanup is a Microsoft software utility first introduced with Windows 98। तो विंडोज 98 सॉफ्टवेयर आया था, एप्ली-, सॉरी ऑपरेटिंग सिस्टम आया था, उसके साथ में पहला इसे, अ, लॉन्च किया गया या उसके साथ में इसको इम्बेड किया गया, उसके साथ में इसे लाया गया। And included in all subsequent, subsequent releases of Windows. और विंडोज 98 ऑपरेटिंग सिस्टम के बाद में जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम आए, जैसे कि विंडोज 2003, विंडोज, अ, 7, विंडोज 8, विंडोज 8.1, विंडोज 8.2, विंडोज 10, जितने भी विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के सारे वर्जन्स आए उनके साथ में अब ये दिया जाने लग गया। और it allows user to remove files that are no longer needed और that can be safely deleted. और यह एक ऐसा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है जो ऐसे फाइल्स को रिमूव कर देता है या डिलीट कर देता है जिनकी आवश्यकता अब हमें आगे पड़ने वाली नहीं है। तो this is your disk cleanup यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। और नेक्स्ट है भाई विंडोज़ के एप्लीकेशन किसे बोला जाता है? तो ध्यान रखिए विंडोज़ की यूटिलिटी सॉफ्टवेयर और विंडोज़ के एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर दोनों में अंतर है। समझ में आया? विंडोज़ की यूटिलिटी सॉफ्टवेयर अभी तक जितना हमने दिया वो सारे ऑपरेटिंग सिस्टम को असिस्ट करने वाले सॉफ्टवेयर्स होते हैं, और विंडोज़ के जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं वो यूजर्स को असिस्ट करने वाले सॉफ्टवेयर होते हैं। जैसे कि एम एस वर्ड यूजर को क्या असिस्ट करेगा बताओ तो? कोई डॉक्यूमेंट बनाने के लिए। फोटोशॉप यूजर को क्या असिस्ट करेगा? ये एप्ली ये ऑपरेटिंग सिस्टम को असिस्ट नहीं करता है, हेल्प नहीं करता है। फोटोशॉप यूजर को असिस्ट करता है, हेल्प करता है। फोटोशॉप यूजर को अलाउ करता है कि वह फोटो की एडिटिंग कर पाए। टैली अकाउंट यूजर को असिस्ट करता है कि वो अकाउंट्स की देखरेख कर पाए, मैनेज कर पाए। कोरल यूजर को असिस्ट करता है कि वो बैनर्स बना पाए, कोई कोई पोस्टर बना पाए। पेज मेकर असिस्ट करता है कि कोई यूजर जो है कोई बुक की छपाई करने के लिए बुक की एडिटिंग कर पाए, टाइपिंग कर पाए, कोई शादी का कार्ड है, बर्थडे का कार्ड है, उसकी एडिटिंग कर पाए। तो ऐसे ये जो एप्लीकेशन विंडोज के जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं ये ऑपरेटिंग सिस्टम को असिस्ट नहीं करता, ऑपरेटिंग सिस्टम को हेल्प नहीं करता है। ये वे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो विंडोज के जो यूजर हैं, जो कंप्यूटर के जो यूजर्स हैं, उनको यह असिस्ट या हेल्प करने वाले सॉफ्टवेयर्स होते हैं। तो ये है विंडोज के एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो आज हमने आज के लेक्चर में देखा है कि विंडोज के यूटिलिटी सॉफ्टवेयर्स और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स क्या होते हैं। Thank you very much. ये पूरा आप अच्छे से देखिए और ये पूरे को आप अच्छे से क्लियर करिए। मैं अगला क्लास में फिर डायरेक्टली हम सिलेबस को कंप्लीट करेंगे, क्योंकि अभी तक मैं सिर्फ सिलेबस के टाइटल को लेने के लिए तीन लेक्चर लिया हूँ आपका। Thank you very much.